तो इस बार चर्चा में मैं शुरुआत करता हूं। पहले इस बार चर्चा में बहुत रहा है वन नेशन वन पोल, तो क्या ये मैनिफेस्टो में होगा? क्या 2029 में हमारा देश जो है वन नेशन वन पोल की ओर बढ़ रहा है? आपका पर्सनल मत भी मैं जानना चाहता हूं मैनिफेस्टो।
नहीं, मेरा व्यक्तिगत मत यदि जानना चाहते हैं तो मेरा व्यक्तिगत मत यह है कि यह होना चाहिए, वन नेशन वन पोल होना चाहिए।
जी जी
स्वाभाविक ही इससे खर्च भी कम होगा, समय की बचत होगी, स्वाभाविक रूप से।
जी।
और मैं समझता हूं कि इस प्रकार के विचार पहले भी बहुत सारे स्कॉलर्स के द्वारा जो है समय समय पर व्यक्त किए गए हैं, लेकिन उस दिशा में एक प्रयास है।
सवाल यह है कि टाइमलाइन, जी टाइमलाइन क्या है? 2029 में हो पाएगा? मैं, हम, हम लोग सुन रहे थे कि शायद जो है जो चुनाव जो है 2027-28 के बाद होंगे, वो उनको एक, उनको एक्सटेंशन मिल जाएगा, उसके पहले वाले जो हैं वो दोबारा होंगे, पर फिर से दोबारा 2029 में सब साथ होगा।
देखिए, समय के बारे में तो मैं नहीं कहना चाहूँगा, लेकिन व्यक्तिगत यदि मेरी इच्छा यदि आप पूछें तो मैं चाहूँगा कि जल्द से जल्द जब भी हमारी तैयारी पूरी हो जाती है, हमें वन नेशन वन इलेक्शन का यह सिलसिला प्रारंभ करना चाहिए। और जहाँ तक आपने मैनिफेस्टो की बात पूछी, तो इलेक्शन मैनिफेस्टो में क्या आएगा क्या नहीं आएगा इसके बारे में इस समय नहीं बतला पाऊँगा, क्योंकि एक सामान्यतः यह परंपरा रही है कि इलेक्शन मैनिफेस्टो जब तैयार हो रहा होता है तो उसमें क्या-क्या मुद्दे हैं इसको हम पब्लिक नहीं करते हैं।
जी। जी। जी जी।
जब उसकी वो रिलीज़ होता है मैनिफेस्टो, उस समय देश को जानकारी होती है इसकी।
यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में तो आप बहुत पहले से कह रहे हैं, आप लोगों ने इस बार उत्तराखंड में उसको लागू भी किया है, तो क्या कहते अगले थर्ड टर्म में अगर मोदी जी का थर्ड टर्म आता है तो क्या यूनिफॉर्म सिविल कोड को नेशनल रोल आउट करेंगे, नेशनली आप लोग रोल आउट करेंगे?
अब क्या करेंगे, इलेक्शन मैनिफेस्टो आने दीजिए, मैंने पहले ही कहा आपको, मैं कोई उसके तरह नहीं, हमारा कमिटमेंट है, हम चाहते हैं कि यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू होना चाहिए पहले से, हमारी मान्यता यही है।
जी। नहीं, मैं आपसे मैनिफेस्टो से हटकर आपका मत जानना चाह रहा हूँ। जी जी। इस तो इसका मतलब जैसे कि ऑपोजिशन वाले कहते हैं कि
लेकिन बहुत सारे जो है विरोध पक्ष के लोग अनावश्यक इसको एक, आ, एक जाति पंथ अथवा धर्म के आधार पर आ, इस प्रश्न को उछालने की कोशिश करते हैं।
जी कहते हैं कि क्या मुसलमानों को शरिया और हदीस के हिसाब से जीने का कोई हक नहीं है?
नहीं नहीं, सब अपने अपने हिसाब से जो जिए, यूनिफॉर्म सिविल कोड आने से मैं समझता हूँ किसी को कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए। और किसी की जो फेथ है, किसी का जो विश्वास है, उस पर किसी अथवा जिसके को ये ट्रेडिशंस हैं उस पर कोई इससे चोट नहीं पहुंचने वाली है।
जी। सी ए, सी ए ए पहली बार आप जब अ, होम मिनिस्टर थे तब आया था, पारित भी हो गया था, उसके बाद फिर वापस जो है दोबारा आप लोग लाए, और इस बार जब सी ए की बात कर रहे हैं, जब रूल्स नोटिफाई हुए हैं, तो पहली बार बहुत इसका देश, देश वेश में काफ़ी खिलाफ लोग इसके प्रदर्शन भी हुए थे। इस बार इतना कुछ हुआ नहीं, तो क्या आपको लगता है लोगों की अब ये समझ में आ रहा है ये, और ये इसको आप लोग अब आगे बढ़ा पाएंगे?
देखिए, मैं समझता हूँ कि सबसे बड़ा संकट यदि विपक्ष के पास है तो सबसे बड़ा संकट है उनके पास मुद्दों का अकाल है।
जी।
और उनके पास ऐसे एजेंडा आइटम्स नहीं हैं ताकि जनता को विश्वास दिला सकें, भरोसा दिला सकें कि हमारी सरकार बनेगी तो हम ये करेंगे। और उन सारी राजनीतिक पार्टियों को लेकर आम जनता में एक विश्वास का संकट भी है, लोग उनकी बातों पर भरोसा भी नहीं करते। अब इसको लेकर तरह तरह की गलतफहमी पैदा करने की कोशिश जो है विपक्ष के द्वारा की गई है, लेकिन मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं कि इस सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के कारण किसी की नागरिकता समाप्त नहीं होने जा रही है।
कल ममता बनर्जी ने कहा है कि लोग वोट नहीं दे पाएंगे जब ये हो जाएगा तो, और उसके पीछे डीएमके ने भी कहा है कि इसको हम होने नहीं देंगे। इसको हम
हेल्दी डेमोक्रेसी में इस तरीके से जनता को गुमराह नहीं किया जाना चाहिए। और मैं समझता हूं ममता जी को भी जानकारी होगी इस सच्चाई की कि इस नागरिकता कानून यानी सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के कारण किसी की नागरिकता जाने वाली नहीं है।
जी। अगर क्रोनोलॉजिकली देखें तो सीएए के बाद नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स भी आना चाहिए, एनआरसी आना चाहिए, इसके बारे में
क्या बुरा है, क्या बुरा है? जो भारत के नागरिक हैं यदि उनका रजिस्टर तैयार होता है इसमें किसी को क्यों आपत्ति होनी चाहिए?
जी।
और एक गलतफहमी राहुल जी और पैदा करने की कोशिश की जा रही है कि दुनिया किसी देश का यदि कोई मुसलमान यदि मान लीजिए सिटीजनशिप लेना चाहता है किन्हीं विशेष परिस्थितियों में, तो उसको सिटीजनशिप नहीं मिलेगी।
जी,
मैंने पहले ही कहा कि हम लोग जाति, पंथ और मजहब के आधार पर भेदभाव की राजनीति करने वाले लोग नहीं हैं। कोई यदि ऐसी विशेष परिस्थितियां होती हैं और कोई यदि भारत की नागरिकता लेना चाहता है तो उस पर भी हमारी सरकार विचार कर सकती है। और मैंने मैंने स्वयं जिस समय यह बिल तैयार हो रहा था उस समय भी हमने नागरिकता दी है अदनान स्वामी को।
पर सीए जी। जी, पर पर सीएए में मुसलमान नहीं है।
पाकि, पाकिस्तान के सिटीजन थे लेकिन नागरिकता
सीएए के अंतर्गत मुसलमानों को नागरिकता नहीं दी जाएगी। सीएए के उसके अंदर मुसलमान तो है नहीं, बाकी जी।
देखिए वो परिस्थितियों पर निर्भर करता है कि का
तो एनआरसी आप कह रहे हैं कि आएगा अगले, उसको भी आप लोग लेकर आएंगे अगले अगले टर्म में, आप उस उसमें आप कह रहे हैं कि उसमें क्या गलत है?
वैसे एनआरसी से किसी को भय नहीं लगना चाहिए।
जी।
अनावश्यक इसको लेकर हुआ खड़ा किया जा रहा है, लोगों के अंदर भय पैदा करने की कोशिश की जा रही है। और मैं समझता हूं विपक्ष को इन सब सारी चीज़ों से, अफवाहों से बचना चाहिए। विपक्ष को भी यदि राजनीति करनी चाहिए तो तथ्यों के आधार पर, अनावश्यक जनता की आंखों में धूल झोंक कर राजनीति नहीं करनी चाहिए। विपक्ष के अंदर भी वह दमखम होना चाहिए कि यदि राजनीति करनी है तो जनता की आंखों में धूल झोंक कर राजनीति न करें, बल्कि जनता की आंखों में आंख डालकर राजनीति करें।
जी, बड़ा बयान है आपका।